तो दोस्तों अभी हम यार अपने विलेज में और यहां पर काफी ज्यादा धंड है लेकिन यहां पर हम आज करने वाले हैं मौन टेस्ट आपको जूर वहाँ पर दोस्तों एक मौन दिख रहा होगा तो इसको अभी हम यहां पर पर जूम कर कर देखेर और आपको बिता Architect यहां पर देखने को मिलता है किस तरीके कि यहां पर ले सकते हुआ अपने हैस्ट 121 एफ़े के जी टूपल यह डिशन ईडिशन उसके बैक कैमरे से तो भाई चली फटाब हशच ट से शुरू करते क्योंकि यहां पर ठण भी काफ़ी ज्यादा हो रही है तो भाई फटा फटस कि जो असली क्वालिटी आपको कुछ इस तरीके की देखने को मिलने वाली है यहां पर अगर आप वीडियो मोड में जाते हो तो लेकिन जो अभी इसका बैक कैमरा काफी जादा लाइट गैदर कर लेता है क्यूंकि आप्टिमाइजेशन काफी अच्छ है यहां पर तो हम यहा जाएगे तो कुछ इस तरीके की मेज हमें देखने को मिलेगी फिर टू एक्स पे दोस्तो इतना हमें इस फोन से देखने को मिल जाता है तो थोड़ा सब सबसे पहले हम दोस्तो एक बात का अपने ध्यान रखना है जब भी आप मून की फोटो यहां पर जूम करने जाओगे कि भाई सबसे पहले अपने लेंसिस यहां पर साफ कर लेने हैं उसके बाद जो वेदर है वो दोस्तो बिलकुल कलियर चीए ताकि हमें जो एक बहुत ही अच्छी लाइट है वो कैमरा यहां पर गैदर कर सके अधरवाई आपकी फोटो में काफी जादा नॉइस और डिस्रे लेगे भाई अब यह फ्रेम से बार जा रहा है फोर एक्स फाइफ एक्स फे हम थोड़ा सा और इसे यहां पर जूम कर लेगे तो भाई मैं अभी ट्राइप और स्टेंड पर फॉन लगा कि यहां पर जूम कर रहा हूँ और आपको धिरे-धिर में बता रहा हूँ किस तरीक को नहीं मिलेगी मुझे पता है लेकिन अगर हम इस टाइम और जूम करने कोशिश करें जैसे 20 एक्स तो इस टाइम यह दोस्तों फोकस में से ले लेगा जहां तक मुझे लग रहा है तो भाई थोड़ी सी दिक्कत जो है मुझे लग रही है कि आ रही है तो दोस्तों यहां पर 30 जूम करने पर आपको थोड़ा सा टाइम देना होगा कैमरे को कि यह लाइट को अड़ेस्ट कर ले तो जैसी दोस्तों लाइट को अड़ेस्ट यह अपने ही साफ से एक्सपोजर अड़ेस्ट करेगा आप देख सकते भाई जो इसकी इमेज प्रोसेसिंग है इसके काफी जादा एडवांसमेंट कर लिए जूमिंग में तो वो तो हमें यहां पर पता है ही तो इसके बाद दोस्तों में जूम आउट अगर आपको एक बार करके दिखाओ तो आप देख सकते भाई कितना ज्यादा दूर है यहां पर और अगर हम इसे वाफसी जूम में लेते है कि जब यह फोकस में जैसे आप इसने फोकस में ले लिया इसके बाद अपनी आप इमेजिस क्लिक यहां पर कर सकते हो बाकि आपको मैं रिजल्ट यहां पर दिखाता हो भाई प्रोसेसिंग के बाद यह फोटो काफी जादा क्लियर यहां पर आती है और जो मैं अभी तो आप लोग ने देखा है कि इस तरीकी की क्वालिटी आपको देखने को मिलती है इसके बैग कैमरे से मेरे क्यासे दोस्तों काफी अच्छा कैमरा है इसका जूमिंग के लिए जिसको दोस्तों जूमिंग का शौक है वह जरूर यहां पर सेमसंग का कोई भी गलैक्सी डिवा तो उसमें आप जाकर देख सकते हूं कि इस तरीके का जूम आपको देखने को यहां पर मिल जाता है